कांग्रेस पार्टी और भारत को कमजोर करने वाली ताकतों के बीच के आपसी संबंध देश के लिए अब चिंता का कारण बन गए हैं। हाल ही में खुलासा हुआ था कि यूपीए काल में चीन ने राजीव गांधी फाउंडेशन को एक करोड़ से ज्यादा रुपया दान दिया। इसके अलावा यह भी पता चला कि आरजीएफ के संबंध भारत और विदेश में मौजूद संदिग्ध तत्वों से हैं। पिछले दिनों ऑप इंडिया ने इस संबंध में एक रिपोर्ट भी की थी। रिपोर्ट में हमने कांग्रेस पार्टी और अमेरिकी अरबपति George Soros के बीच संबंधों पर विस्तारपूर्वक बताया था। इन संबंधों से खुलासा हुआ था कि जॉर्ज का अपने एनजीओ नेटवर्क के माध्यम से कांग्रेस पार्टी पर बहुत गहरा प्रभाव था। लेकिन अब यह ज्ञात हुआ है कि पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह की बेटी अमृत सिंह भी सोरोस की एक पहल में उसके साथ जुड़ी हुई है। ओपन सोसाइटी फाउंडेशन की वेबसाइट के अनुसार अमृत सिंह, पूर्व पीएम की बेटी, ओपन सोसाइटी जस्टिस इनिशिएटिव में राष्ट्रीय सुरक्षा और आतंकवाद विरोधी परियोजना को डायरेक्ट कर रही है। चलिए इससे पहले हम आगे बढ़े, आपसे अनुरोध है राइट विचारधारा को मजबूती से रखने के लिए हमारे हाथों को सशक्त करें। हमें गूगल पे या फोन पे के माध्यम से हमें सहायता राशि नीचे दिए नंबरों पर भेज सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं। ओएसएफ वेबसाइट के अनुसार अमृत सिंह कट्टरपंथ विरोधी गतिविधियों, अभिव्यक्ति की आज़ादी पर अंकुश, हिरासत में हत्या, यातना जैसे मसलों पर पैरोकारी करती है। वेबसाइट के मुताबिक वह इस परियोजना में आर्थिक न्याय, एंटी करप्शन और सूचना संघसभा की स्वतंत्रता की देखरेख भी करती है। इतना ही नहीं, अमृत सिंह को मानवाधिकार कानून पर उनके काम के लिए पुरस्कार भी मिला है। साल 2012 में उन्हें उत्कृष्टता के लिए India abroad publishers special award मिला था। साल 2012 में ही अमृत सिंह की ओपन सोसाइटी जस्टिस इनिशिएटिव द्वारा publish globalising torture, CIA secret torture an extraordinary rendition शीर्षक की रिपोर्ट को अंतर्राष्ट्रीय मीडिया में बहुत सराहना मिली थी। गौरतलब है कि अमृत सिंह के अलावा कांग्रेस पार्टी के George Soros के साथ कई अन्य लिंक भी हैं। उदाहरण के लिए यूपीए शासन के दौरान भारत के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार शिव शंकर मेनन George Soros के साथ एक एनजीओ के बोर्ड में बैठते हैं। इसके अलावा हर्ष मंदर, जो सोनिया गांधी द्वारा गठित राष्ट्रीय सलाहकार परिषद में थे, वह भी George Soros की ओपन सोसाइटी फाउंडेशन के human rights initiative advisory board के अध्यक्ष हैं।
यहाँ याद दिला दें कि राजीव गांधी फाउंडेशन हाल ही में विदेशी संस्थाओं से डोनेशन लेने के कारण सुर्खियों में आया था। इस बीच यह भी पता चला था आरजीएफ ने हर्ष मंदर के एक गैर सरकारी संगठन अमन बिरादरी ट्रस्ट के साथ साझेदारी भी की। इस तरह राष्ट्रवाद व राष्ट्रवादियों के खिलाफ युद्ध की घोषणा करने वाले George Soros के साथ कांग्रेस के अति घनिष्ठ संबंध निकले, जो वास्तविकता में भारत के लिए चिंता का कारण है। आज़ादी के बाद से लंबे समय तक कांग्रेस गुजरात की सत्ता पर काबिज रही, लेकिन पिछले 27 वर्षों से वह सत्ता का वनवास झेल रही है। कांग्रेस वहां हर चुनाव में वापसी के लिए बेताब रहती है। राज्य में बीजेपी उन्नीस सौ पंचानवे में पहली बार सत्ता में आई और उन्नीस सौ अट्ठानवे से लगातार सरकार में बनी हुई है। वर्ष 2001 से 2014 तक नरेंद्र मोदी लगातार मुख्यमंत्री रहे और 2014 से देश के प्रधानमंत्री हैं। अब केंद्र में भी कांग्रेस पिछले 9 साल से वनवास झेल रही है। 2002 में गुजरात विधानसभा चुनाव में नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में जिस तरह बीजेपी ने जीत दर्ज की, उसके बाद कांग्रेस को समझ में आ गया कि उसके लिए नरेंद्र मोदी सबसे बड़ा खतरा बनने वाले हैं। इसीलिए 2002 के बाद से ही उसने साजिश रचना शुरू कर दिया। गुजरात में उनको हर्ष मंदर से लेकर तमाम लोगों का साथ मिला, वहीं अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर George Soros भी इस षड्यंत्र में शामिल थे। यह स्पष्ट है कि सोरोस जैसे लोग लंबे समय से भारत में कांग्रेस और वाम एजेंडा का प्रबंधन कर रहे थे। कांग्रेस सोरोस के सहारे मोदी को गुजरात की सत्ता से हटाने की साजिश 2002 से करती आ रही है और सोरोस 2002 से मोदी से हारते रहे हैं और अब दो बार से पीएम मोदी को केंद्र सरकार से हटाने में भी हार चुके हैं। चूंकि मोदी दो बार सफल हुए, सोरोस अपने शातिर विचारों में सफल नहीं हो पाए, इसीलिए अब उन्हें खुद मैदान में सामने आना पड़ा। लेकिन भारतीय जनमानस विदेशी ताकत की नापाक हरकत को समझ चुके हैं। 2024 कांग्रेस के साथ ही सोरोस के अंत की इबारत भी लिखेगी। सोरोस और उनके जैसे लोग भारत में एक कमजोर और गठबंधन सरकार को पसंद करते हैं, जिससे वे अपनी आवश्यकताओं के अनुसार उसे चला सकें। एक स्थिर, पूर्ण बहुमत वाली सरकार से वे डरते हैं और इसीलिए उसे हटाना चाहते हैं।
यह एक सर्वविदित तथ्य है कि राहुल गांधी 2022 में जब ब्रिटेन में थे, उसी समय सोरोस भी ब्रिटेन में था। यह डीप स्टेट का षड्यंत्र है जिसमें कांग्रेस सहित लेफ्ट लिबरल मिले हुए हैं। कांग्रेस पार्टी गुजरात में 2002 में गोधरा दंगा के बाद से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के खिलाफ षड्यंत्र रच रहा है। 2005 में इस साजिश में शामिल लोगों के नामों पर गौर करें तो पाएंगे Abdul M Mujahid, ISI, phi ISI, Harsh Mander, Sonia सहयोगी, राजू राजगोपाल, सोनिया सहयोगी, जॉन प्रभुदास शामिल थे। ये सभी उस वक्त तत्कालीन गुजरात सीएम नरेंद्र मोदी को वीजा नहीं मिले, इसके लिए काम कर रहे थे। जब कांग्रेस के नेतृत्व वाली यूपीए सत्ता में थी, तब हर्ष मंदर की सोनिया गांधी तक बेलगाम पहुंच थी और उन्होंने इसका फायदा भी उठाया। उन्हें खुली छूट दी गई थी और उन्होंने गुजरात दंगों के फर्जी अभियान का एक जटिल जाल बुना था। इस काम में उनके पाक कनेक्शन ने उनकी मदद की। यही वजह है कि हर्ष मंदर जिस एक्शन एड एनजीओ से जुड़े थे, उसने गोधरा के अभियुक्तों का बचाव किया था। Indian Muslim Relief Committee IMRC के सिमी के साथ जिहादी संबंध थे, लेकिन अंदाजा लगाइए कि हर्ष मंदर और उसके संचालकों ने Indian Muslim Relief and Charities IMRC के नाम से एक नया संगठन बनाया और वह उनके लिए धन जुटा रहा था। दोनों का अमेरिका में एक ही पता था। चर्च के एजेंट जॉन प्रभुदास ने वाशिंगटन में एक थिंक टैंक लॉन्च किया और वही थिंक टैंक पीएम मोदी को यूएस वीजा नहीं मिले इस अभियान में लगा हुआ था। इसके अलावा वह पाक के साथ जिहादी समर्थित साजिश का भी हिस्सा था। हर्ष मंदर अपने गुजरात दंगों के अभियान में लोगों को जोड़ते रहे और और उन्हें विदेशी फंडिंग मिलती रही। इस अभियान को चलाने के लिए पैसे की कभी कमी नहीं आई। 1990 में स्थापित National Foundation for India NFI 2006 तक इस रूप में सामने आया कि जिसे mini National Advisory Council NAC कहा जा सकता है। भारत के तत्कालीन पीएम मनमोहन सिंह इसके एक सदस्य थे। उन दिनों के दौरान इसकी फंडिंग कई लोगों को बेनकाब करने में मदद करेगी। 2006 में रेडिफ के लिए लिखते हुए दिवंगत बी रमन ने गुजरात के तत्कालीन मुख्यमंत्री और अब प्रधानमंत्री मोदी को वीजा देने से इनकार करने के लिए क्रिश्चियन और मुस्लिम संगठनों को दोषी ठहराया। इसके पीछे साजिश वही थी कि मोदी को गुजरात दंगों का आरोपी बनाकर दुनिया भर में अछूत बना दो। एनजीओ और मंदर सोनिया के किचन कैबिनेट सदस्य ने इसमें भूमिका निभाई। कांग्रेस 10 साल तक सत्ता में रही और उसने नरेंद्र modi को गुजरात दंगों के मामलों में झूठा फंसाने के लिए हर एक्टिविस्ट को उसकी भूमिका के आधार पर सब कुछ दिया गया, लेकिन यह विफल रहा और नरेंद्र modi को 2014 में जनता ने सिर आंखों पर बिठाया और वह प्रधानमंत्री बने। अब उसकी चुनौती और बड़ी हो गई। उसके बाद एक नया दौर शुरू होता है। गुजरात दंगों के दौर में modi को फंसाने के लिए बनाए गए पुराने संगठनों को या तो भंग कर दिया गया या बंद कर दिया गया और नए नाम सामने लाए गए। इसने एक बड़े इकोसिस्टम का निर्माण किया जिसने अपना जाल दूर तक देश के बाहर भी फैलाया और नए सदस्यों को इसमें शामिल किया। वर्ष 2002 से George Soros हर्ष मंदर gandhi लॉबी द्वारा पीएम modi के खिलाफ खेल खेला जा रहा है, लेकिन अब यह हिंदू विरोधी खेल में बदल गया है। कांग्रेस द्वारा समर्थित वैश्विक एक्टिविस्ट, दानदाता, फंड देने वाले और विदेशों में बसे लेफ्ट लिबरल भारतीय का गुट अब पीएम modi को रोकना चाहता है। डीप स्टेट अब इस बात से घबराया हुआ है कि भारत का विकास शक्ति संतुलन को वापस एशिया में स्थानांतरित कर देगा, जैसा कि 1760 के दशक से पहले था। चूंकि पीएम modi भारत के विकास के साथ ही सनातन संस्कृति को भी गौरव प्रदान कर रहे हैं, तो अब लेफ्ट लिबरल गैंग हिंदुओं को बदनाम करने के षड्यंत्र में जुट गई है। वर्ष 2021 में डिसमेंटलिंग ग्लोबल हिंदुत्व का आयोजन हिंदू धर्म को बदनाम करने की इसी डीप स्टेट की साजिश थी। इस तथाकथित सम्मेलन के आयोजकों का अता पता नहीं चला। अचानक इंटरनेट मीडिया पर इसकी घोषणा होती है। इसकी एक वेबसाइट बना दी जाती है जिस पर 3 दिन के ऑनलाइन सम्मेलन की घोषणा की जाती है। उस पर अमेरिकी विश्वविद्यालयों के नाम जुड़ जाते हैं। ट्विटर पर एक हैंडल बनाया जाता है और उससे इस सम्मेलन की गतिविधियां पोस्ट की जाने लगती हैं। दावा किया जाता है कि अमेरिका के कई विश्वविद्यालयों के विभागों का समर्थन इस सम्मेलन को प्राप्त है। 3 दिन के सम्मेलन में घिसे पिटे विषयों को लेकर ऑनलाइन चर्चा सत्र आयोजित होते हैं। इन सत्रों में वही घिसे पिटे वक्ता होते हैं जिन्होंने अपने देश में अपनी प्रासंगिकता खो दी है। असहिष्णुता और पुरस्कार वापसी के प्रपंच में भी इनमें से कईयों का नाम सामने आया था। तब भी वो सब भारतीय जनता पार्टी की सरकार के खिलाफ एकजुट होकर सामने आए थे। ग्लोबल हिंदुत्व को खत्म करना उसी नैरेटिव गेम का हिस्सा था। भारत जोड़ो उस नैरेटिव गेम का विस्तार था। राणा अय्यूब और कई अन्य लोग उसी गेम का हिस्सा है और इसलिए हिंडनबर्ग रिपोर्ट और बीबीसी डॉक्यूमेंट्री आती है। दरअसल वे हताशा में काम कर रहे हैं और जब उन्हें इन षड्यंत्रों से अपेक्षित परिणाम नहीं मिले तो।
अब George Soros खुलकर सामने आ गए, लेकिन इसे खेल बिगाड़ने का अंत ही कहा जाएगा। 2024 में इन सब पर लगाम लग जाएगा। राधा राजन और किशन काक एक बेहतरीन किताब लिखी है, NGO activists and foreign funds anti nation industry. इस किताब के जरिए विदेशी फंडिंग के मौजूदा कनेक्शनों को उनके पुराने और बंद किए गए कनेक्शनों पर मैप किया जा सकता है। इस रूप में यह एक गोल्डन बुक है कि किस तरह सोनिया गांधी के इशारे पर नरेंद्र मोदी को फंसाने के लिए व्यूह रचना की गई और इसमें एनजीओ एक्टिविस्ट शामिल किए गए। आपसे अनुरोध है, देशहित में इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें। हमें और आगे बढ़ने में हमारी आर्थिक मदद करें। आप हमें गूगल पे या पेटीएम के माध्यम से हमारी मदद कर सकते हैं। हमारा नंबर है नौ नौ एक एक नौ पाँच पाँच सात एक नौ। आप सभी से एक अनुरोध और करना चाहेंगे, यदि आपको हमारे कंटेंट पसंद आ रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और इसी चैनल की अन्य वीडियो को भी जाकर देखें और कम से कम दस ग्रुपों में या अपने हितमित्रों तक इस वीडियो को शेयर करें।